हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back in my new video. तो आज मैं गाइस आप लोग को बी आर रैंक पुश करने के लिए टॉप थ्री ऐसे कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताऊंगा ना, जिससे गाइस अगर आप लोग यूज करके खेलोगे और अगर बंदे को फाइट लोगे तो भाई एकदम मस्त तरीके से आप लोग बंदे को मारने वाले हो, मतलब बंदा आपको छू भी नहीं पाएगा, ऐसा खतरनाक कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ। तो बस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, मैं आप लोग को ए टू जेड सारी चीजें डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन करके समझा दूंगा, ठीक है। तो चलो यार बिना लेट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं अपना फर्स्ट कैरेक्टर स्किल की। देखो मैं गाइस तीन स्लॉट बताने वाला हूं और तीनों स्लॉट में से गाइस जो भी आप लोग यूज करके खेलोगे ना, मतलब आप लोग हर गेम मतलब वन बी वन फाइट में तो आपको कोई मार ही नहीं सकता भाई। One v one solo rank player के लिए ना गाइस एकदम ईजी पीजी आप लोग बंदों को मार सकते हो, मतलब एकदम खतरनाक तरीके से, ठीक है। आपको वो बंदा मार ही नहीं पाएगा, सामने वाला बंदा, इतने खतरनाक तरीके से मारोगे। तो चलो यार बिना लेट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं अपन लोग फर्स्ट कैरेक्टर स्किल की, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस आप लोग को फर्स्ट कैरेक्टर स्किल स्लॉट में एक्टिव कैरेक्टर स्किल में क्या रखना है मैं आप लोग को वो बताता हूँ। तो एक्टिव कैरेक्टर स्किल में आप लोग को यूज करना है गाइस केंता कैरेक्टर। अब इससे क्या होगा गाइस, जब भी आप लोग बंदे को फाइट करोगे ना तो एक सामने से चौड़ी सील्ड बन के आएगी, ठीक है, और सिक्सटी परसेंट डैमेज वो पांच सेकंड के लिए घटा देगी, ठीक है। देखो मैंने ये सील्ड लगाया, अब ये सील्ड पांच सेकंड तक एक्टिवेट रहेगा, ठीक है, और उसके बाद ये सिक्सटी परसेंट डैमेज रिडक्ट करेगा, घटा देगा, ठीक है। मतलब ये एक तरह का सील्ड है गाइस, ठीक है। और इस सील्ड के उधर से जो बंदा मारेगा, मतलब अगर वो सौ का डैमेज देगा तो सिर्फ आप लोग को चालीस का ही लगेगा, साठ का डैमेज आप लोग को लगेगा ही नहीं, वो सील्ड ही सोख लेगा, ठीक है। जिससे गाइस अगर बंदा मतलब सामने से चार सौ का डैमेज फायर करेगा ना तो उससे आप लोग को डेढ़ सौ गाइस उस उतने उतना ही का डैमेज लगेगा, ठीक है। चार सौ का डैमेज में एक सौ अस्सी का ही डैमेज लगेगा, ठीक है, और ट्वेंटी एच पी आपका बच ही जाएगा। इतना खतरनाक ये सील्ड है गाइस, ठीक है। मतलब मैं तो हर टाइम ये वाला सील्ड यूज करता हूँ, ठीक है। नंबर वन पे तो एक्टिव कैरेक्टर स्किल में ये आता है। अभी मैं ना एक बार और फाइट करके दिखाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले ये बहुत खतरनाक कैरेक्टर स्किल है गाइस, ये देखो ये रहा बंदा, भाई मार ही नहीं पाएगा। ये देखो गाइस कैसे सील्ड मेरा प्रोटेक्ट करता है। तो ये वाला तो गाइस वन बी वन में सोलो प्लेयर के लिए बेस्ट कैरेक्टर स्किल है, ठीक है। ये वाला आप लोग कैरेक्टर स्किल यूज कर सकते हो नंबर वन पे, ठीक है, एक्टिव में। अब उसके बाद गाइस आप लोग को पैसिव में इसमें यूज करना है गाइस एंड्रू कैरेक्टर, ठीक है। एंड्रू से आपका वेस्ट एकदम तगड़ा जहर खतरनाक लेवल का हो जाएगा, जिससे गाइस आप लोग का और भी डैमेज कम आएगा, मतलब वेस्ट बहुत ही ज्यादा गाइस, ठीक है। चार लेवल का वेस्ट में देख सकते हो, मेरे वेस्ट और हेलमेट पे एक एक प्लस है, ठीक है। मतलब ये हेलमेट और वेस्ट पांच पांच लेवल का हो गया है, समझ रहे हो। तो कोई भी बंदा मारेगा तो अपन लोगों को ज्यादा डैमेज नहीं लगेगा गाइस, ठीक है। मतलब बहुत ज्यादा ये मतलब डैमेज रिडक्ट कर देगा, घटा देगा, ठीक है। तो ये तो गाइस एक कैरेक्टर स्किल हो गया। उसके बाद गाइस आप लोग को इसमें यूज करना एक और कैरेक्टर स्किल जिसका नाम क्या है गाइस आप लोग को पता है, चलो मैं बताता हूँ। तो उसका नाम है गाइस आप लोग को लिक्विटा। तो जब भी लिक्विटा यूज करके खेलोगे और आप लोग दो किल कर लोगे तो आप लोग को पचास एक्स्ट्रा एचपी का स्लॉट मिल जाएगा। और जहां पे नॉर्मल बंदे दो सौ गाइस हेल्थ लेके खेलते हैं, वहां पे आप लोग दो सौ पचास हेल्थ लेके खेलोगे। और उसके बाद आप लोग को उसमें ना गाइस एक वेस्ट एचपी बूस्टर या वेस्ट थिकनर यूज कर लेना है, ठीक है, जिससे आप लोग का तीस हेल्थ और बढ़ जाएगा, जिससे हो जाएगा आपका हेल्थ दो सौ अस्सी, ठीक है। और अब आप लोग गाइस टू एटी एचपी लेके खेलोगे और उसमें गाइस आप लोग को एक और कैरेक्टर स्किल यूज करना है जिसका नाम क्या है गाइस पता है, वुल्फरा। तो देख सकते हो जब भी वुल्फरा लगा के खेलोगे तो ये देखो भाई फोर्टी बंदे आप लोग को एक्सपेक्टेड करेंगे, मतलब जितना भी ज्यादा आप लोग बंदे मतलब मारोगे ना उतना ज्यादा बंदे एक्सपेक्टेड करेंगे आपको, और जितना ज्यादा बंदे आपको एक्सपेक्टेड करेंगे गाइस उतना ज्यादा आपका मूवमेंट स्पीड बढ़ेगा, एक्यूरेसी बढ़ेगा, हेडशॉट रेट बढ़ेगा, और सामने वाला जब भी मारेगा आपको हेड कम लगेगा गाइस, ठीक है, उसका हेड जल्दी से पकड़ेगा नहीं, ठीक है, और आपका मतलब उसका भी मूवमेंट वगैरह मतलब आपका मूवमेंट वगैरह स्पीड हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैरेक्टर स्किल का फायदा है। और एंड the end guys आप लोग देखो ये वाला कैरेक्टर स्किल ना खतरनाक है। देखो जैसे अभी मैं मारूंगा देखना गाइस, ठीक है, मतलब वो बंदा मुझे मार ही नहीं पाएगा गाइस। ये देखो ये चालू किया सील्ड, ये देखो भैया डैमेज ही नहीं लगा गाइस, ये देखो मेरा दो सौ छियालीस हेल्थ बचा ही रह गया। तो समझ रहे हो गाइस ये सील्ड कितना खतरनाक है। तो ये वाला स्लॉट गाइस सोलो प्लेयर के लिए, और सोलो में से कोई भी प्लेयर गाइस ये वाला कैरेक्टर स्किल यूज कर सकता है, ठीक है। तो चलो गाइस अब बिना लेट के करते बढ़ते हैं वीडियो में आगे और बात करते हैं सेकंड स्लॉट की। तो सेकंड स्लॉट में गाइस आप लोग को क्या क्या यूज करना है, सबसे पहले गाइस ना आप लोग को ये वाला कैरेक्टर यूज करना है जिसका नाम है गाइस जैन कैरेक्टर स्किल। तो जब भी आप लोग जैन कैरेक्टर स्किल लेके खेलोगे गाइस तो आप लोग को मतलब जो है ना साठ एचपी का एक्स्ट्रा मिल जाएगा गाइस, मतलब कितने बारह सेकंड के लिए, ठीक है। और वो गाइस अगर मतलब एचपी कम रहेगा तो उतना एचपी रहेगा। अभी ये देखो गाइस जब आप लोग फाइट लोगे तो तीन सौ साढ़े तीन सौ हेल्थ हो जाएगा। अभी आप लोग रुको मैं ए टू जेड सारी चीजें बताऊंगा। तो देखो गाइस सबसे पहले आप लोग को इसमें यूज करना है ये वाला गाइस जैन कैरेक्टर, जिससे आप लोग को साठ एचपी मिलेगा बारह सेकंड के लिए। उसके बाद गाइस आप लोग को इसमें एक और कैरेक्टर स्किल यूज करना है जिसका नाम है गाइस क्या पता है, चलो मैं आप लोग को बता देता हूँ, लिक्वेटा। तो लिक्वेटा गाइस मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया कि दो बंदे को मारने के बाद गाइस पचास एक्स्ट्रा एचपी का स्लॉट मिलेगा, और उसके बाद गाइस आप लोग को तीस HP waste sorry guys waste HP booster या वेस्ट थिकनर से मिल जाएगा, ठीक है, जिससे आप लोग का हेल्थ हो जाएगा दो सौ अस्सी। और जब आप लोग एक्टिव कैरेक्टर स्किल चालू करोगे मतलब ये जैन कैरेक्टर स्किल, तब आप लोग का स्किल मतलब गाइस एचपी हो जाएगा तीन सौ चालीस, और अभी भी कम नहीं गाइस। उसके बाद आप लोग को यूज करना है एंटोनियो। तो जब भी आप लोग एंटोनियो कैरेक्टर स्किल लेके खेलोगे तो आप लोग को गाइस पचास एक्स्ट्रा एचपी का सील्ड पॉइंट मिलेगा, और इस सील्ड पॉइंट से गाइस आप लोग को जब भी कोई बंदा मारेगा ना तो आप लोग को मतलब सील्ड पे गोली लगेगा पहले, ठीक है, जिससे आप लोग का गाइस मतलब समझ रहे हो कितना तीन सौ नब्बे हेल्थ हो गया। ये, ये देखो गाइस अभी स्टार्टिंग का गोली मेरे को सील्ड पे लगा, और ये देखो मैंने एक्टिव कैरेक्टर स्किल चालू कर दिया तो मेरे को सिक्सटी एचपी एक्स्ट्रा मिल गया था बारह सेकंड के लिए, ठीक है। तो ये हो गया गाइस कैरेक्टर स्किल, ठीक है। अब इसमें आप लोग को एक और कैरेक्टर स्किल यूज करना है हयाटो, जिससे आप लोग का मूवमेंट स्पीड एक्यूरेसी सभी चीजें बढ़ जाएगी कुल मिला के, ठीक है। और जब भी आप लोग बंदों से फाइट लोगे तो आप लोग को साढ़े तीन सौ से भी ज्यादा, मतलब सोच लो तीन सौ चालीस तो ऐसे हो जाएगा, और पचास एक्स्ट्रा एचपी का गाइस सील्ड पॉइंट मतलब कितना हो गया तीन सौ नब्बे गाइस, ठीक है, तीन सौ नब्बे हो गया। और उसके बाद गाइस आप लोग को एक और पैट यूज करना है जिसका नाम है फ्लैश। तो जब आप लोग ये पैट यूज का करके मतलब करके खेलोगे, रुको पैट के बारे में बाद में बताता हूँ, पहले यहाँ पे देख लो गाइस तीन सौ चालीस हेल्थ। जब भी आप लोग ये वाला एक्टिव कैरेक्टर स्किल यूज करके खेलोगे तो तीन सौ चालीस हेल्थ हो जाएगा गाइस, ठीक है।
और अब बात करते हैं पेट की। तो पेट में गाइस आप लोग को वही वाला पेट यूज़ करना है जिसका नाम है गाइस, मैंने आप लोग को बता दिया ना क्या नाम था, फ्लैश पेट। तो फ्लैश पेट जब भी यूज़ करोगे गाइस तो आप लोग को कोई भी बंदा अगर पीछे से मारेगा ना, रुको मैं इस बंदे को मारता हूँ, हाँ, तो जब भी आप लोग पीछे से मतलब कोई बंदा आपको मारेगा तो क्या होगा गाइस, आप लोग को डेढ़ सौ का सील्ड पॉइंट मिलेगा अलग से, एक्स्ट्रा सील्ड पॉइंट, जिससे आप लोग का पहले सील्ड टूटेगा उसके बाद ही मतलब डैमेज लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको पेट में हमेशा फ्लैश पेट का ही यूज़ करना है, ठीक है। ये one of the best pet है गाइस। ये देखो बंदे को लगा डैमेज और अभी मेरे पास कितना हेल्थ है गाइस, तीन दो सौ, देखो गाइस दो सौ अस्सी है। तो मैं अभी ऐसे ही रस कर दूंगा ये वाला कैरेक्टर लगा के, ये बंदा मुझे नहीं मार पाएगा क्योंकि मेरा हेल्थ हो जाएगा गाइस बहुत ज़्यादा, मतलब कितना हो जाएगा तीन सौ चालीस, साढ़े तीन सौ, तीन सौ नब्बे हो जाएगा। तो ये बंदा तो मुझे मार नहीं पाएगा, ठीक है। फिलहाल के लिए इसको इधर से ही रस करते हैं। ये लोगो बंदे को लगा तगड़ा वाला डैमेज और अब इस बंदे पे अपन लोग करने वाले अंधा वाला रस और इसी पीसी मार भी देंगे गाइस, क्योंकि अपन लोग साढ़े तीन सौ मतलब चार सौ हेल्थ लेके खेल रहे हैं। ये देखो भाई बंदा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया। ये देखो गाइस दो सौ हेल्थ तो मेरा बचा ही रह गया। ये देखो मेरा कितना एचपी बचा है गाइस, अभी भी देखो मतलब दो सौ चालीस पचास, दो सौ पैंतालीस पचास, ये देखो भाई इतना एचपी तो मेरा बचा ही रह गया गाइस, ये देखो। और अभी मैंने अब एचपी फुल कर लिया। तो ये वाला जेन कैरेक्टर स्किल मस्त है। और ये वाला पुराना क्लिप मत सोच लेना, ये देखो गाइस ये दूसरा क्लिप है, ठीक है। और अभी देखना गाइस इस बंदे के पास एम टेन है गाइस, देख लो एम टेन भाई ट्रि-, चीप ट्रिपल चीप। और ये देखो भाई जेन कैरेक्टर लगा के कितनी आसानी से मार दिया, तीन सौ चालीस हेल्थ है भाई, ये बंदा मुझे कैसे मार देगा। और ये देखो भाई दो सौ हेल्थ अपना बचा ही रह गया गाइस और उतने में ही मार दिया। तो ये वाला कैरेक्टर स्किल मस्त है गाइस, मैं तो हमेशा Solo rank push यही वाला कैरेक्टर स्किल लगा के खेलता हूँ। तो ये था गाइस अपना सेकंड स्लॉट। और थर्ड स्लॉट तो गाइस इससे भी ज़्यादा अमेजिंग और खतरनाक कैरेक्टर स्किल है। तो थर्ड स्लॉट में क्या यूज़ करना है गाइस, आप लोग को यूज़ करना है Dimitri character active character skill में, ठीक है। तो थर्ड में गाइस ये वाला आप लोग सोलो डुओ स्क्वाड सभी के लिए यूज़ कर सकते हो, अपने टीममेट को रिवाइव कर सकते हो, मतलब आपका टीममेट धड़ाधड़ आराम से रिवाइव भी हो जाएगा, आपका एचपी भी बढ़ जाएगा और आप जब नॉक होगे तो आपको भी रिवाइव मिल जाएगा गाइस, ठीक है। तो ये वाला character skill guys combo use करना है। सबसे पहले आप लोग को एक्टिव कैरेक्टर स्किल में यूज करना है दिमित्री कैरेक्टर, ठीक है। दिमित्री बहुत ही ज़्यादा खतरनाक और बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है बी आर रैंक पुश करने के लिए, ठीक है। और अभी तो सोलो में गाइस बहुत सारे बंदे यूज़ करते हैं दिमित्री कैरेक्टर। तो इसमें गाइस आप लोग को एक्टिव में सबसे पहले लेना है दिमित्री, उसके बाद गाइस आप लोग को सोनिया लेना है। सोनिया भी गाइस बहुत खतरनाक है, ठीक है। अभी दिमित्री के बिना सोनिया अधूरा है गाइस, ठीक है। जैसे लैला मजनू के बिना और आप लोग बिना फ्री फायर, फ्री फायर के बिना, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बिना, भाई ये कुछ ज़्यादा ही हो गया। इसी तरह सोनिया दिमित्री के बिना, ठीक है, अधूरा है गाइस, ठीक है। तो ये दोनों आप लोग को कॉम्बो यूज़ करना ही करना है, ठीक है। ये तो हो गया सोनिया दिमित्री। उसके बाद गाइस आप लोग को एक और कैरेक्टर स्किल यूज़ करना है जिसका नाम है गाइस, मैंने ऑलरेडी आप लोग को बता चुका है, जिसका नाम है गाइस, पता है, चलो मैं फिर से बता देता हूँ यार, उस कैरेक्टर का नाम है गाइस, क्या पता है मैं भूल गया यार, मैं क्या बताऊँ। तो उस कैरेक्टर का नाम है गाइस लिक्विटा, हाँ याद आ गया। तो जब भी आप लोग लिक्विटा लेके खेलोगे तो फिर से गाइस दो बंदे मारने के बाद आप लोग को 50 एक्स्ट्रा एचपी का स्लॉट मिल जाएगा, जिससे आप लोग का हेल्थ हो जाएगा 280, ठीक है।
तो 280 हेल्थ से जब भी आप लोग फाइट लोगे तो कोई भी बंदा आपको तो नहीं नॉक नहीं कर पाएगा, लेकिन हाँ आप सामने वाले बंदे को बिल्कुल इस तरीके से गाइस, रुको नॉक हो जाए भैंस की टेंट चिरकुट, तो इस तरीके से सामने वाले बंदे को नॉक कर दोगे, ठीक है। तो उसके बाद इसमें आप लोग को एक और कैरेक्टर स्किल यूज करना है जो कि एंटोनियो, जो कि गाइस आप लोग को बताइए कि पचास एक्स्ट्रा एचपी का स्लॉट मतलब गाइस शील्ड पॉइंट देता है, ठीक है। और इसमें भी आप लोग को पैट में गाइस फ्लैश पैट ही यूज करना है, या, या तो गाइस आप लोग एक और पैट यूज कर सकते हो जिसका नाम है रॉकी, जो कि आप लोग को सुपर फास्ट तरीके से बोले तो सुपर फास्ट तरीके से आप लोग को एक्टिव कैरेक्टर स्किल चार्ज कर देगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे गाइस अपन लोगों ने तीन बंदों को तो मार दिया। और ये वाला कैरेक्टर स्किल से ना गाइस देखो दिमित्री से आप लोग अपने टीममेट को रि, मतलब रिवाइव भी कर सकते हो। जब आप लोग अराउंड मतलब अकॉर्डिंग जब आप लोग फाइट कर रहे हो तो फाइटिंग के दौरान आप लोग अपने टीममेट को रिवाइव भी कर सकते हो ईजी पीजी, ठीक है। ये रहा बंदा, ओ भाई वॉल इधर लग गया यार, चलो कोई ना इस बंदे पे रस करते। ओ भैंस की टैट, ये चिलगुजा रिवाइव भी हो गया। ओ एक और टीममेट इसका, मर जा भाई मर जा। ओ ले इसने भी दिमित्री लगा दिया। खैर कोई ना गाइस, पीछे से भी मेरे को बहुत ज़्यादा गोलियां पड़ रही है यार। एक सेकंड गाइस, हाँ चलो भाई बहुत ज़्यादा गोलियां पड़ रही है यार, मेरे को यहाँ से निकलना पड़ेगा गाइस। चलो यहाँ से निकल के जल्दी से रिवाइव करते हैं, because मेरे सारे टीममेट मर गए। आप लोग देखो पहले भी दो बार टीममेट, दोनों दो दो टीममेट मर गए थे, अब तो सारे मर गए। तो पहले चलो जल्दी से सबसे पहले रिवाइव करते हैं। और एक और चीज़ गाइस, जब भी आप लोग डुओ स्क्वाड खेलो ना, तो जब भी टीममेट मर जाए तो भाई पहले उसको रिवाइव कर लो, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। और अभी तो गाइस दिमित्री से अपन लोग पूरा गेम निकाल लेंगे, आप लोग को मैं दिखाता हूँ ना। दिमित्री से सबसे पहले आप तो सेल्फ रिवाइव कर सकते हो गाइस, सोनिया दिमित्री से पूरा पैक करके, ठीक है। और यहाँ पे गाइस अगर आप लोग एंटोनियो नहीं यूज़ करो तो उसके बदले में गाइस आप लोग जो है एक और गाइस कैरेक्टर स्किल आता है जिसका नाम है गाइस पता है क्या, ये यार नायरी गाइस, ठीक है, जो कि वॉल वो करता है, तो वो वाला यूज़ कर सकते हो, जिससे आप लोग कभी भी मतलब ये देखो इस बंदे को तो मार दिया और न, आप लोग का वॉल जल्दी नहीं टूटेगा कुल मिला के गाइस, ठीक है। तो चलो अब देखते हैं किधर। ओ भाई ये देखो गाइस कितना डैमेज दिया, ये देखो तीन चार तीन एच पाँच एच पी का बचा गाइस देखो। तो यहाँ पे अगर मेरे पास गाइस नायरी रहता तो मेरा वॉल टूटता नहीं जल्दी से, ठीक है। बाद बाकी चलो अपन लोग जल्दी जल्दी से हील कर लेते हैं। तो ये देखो गाइस दिमित्री से अपना एचपी भी बढ़ गया छः सेकंड में सात साठ एचपी, और अपन लोगों ने मेडिकिट करके अपना एचपी भी फुल कर लिया। तो देखा गाइस कितनी आसानी से अपन लोगों ने एचपी वगैरह भी फुल कर लिया, और अब तो कोई दिक्कत भी नहीं यार। तो चलो जल्दी से वॉल से निकलते हैं और इस स्क्वाड को खत्म ही कर लेते हैं गाइस। कुल मिला के थर्ड स्लॉट भी तो आप लोग को मैंने बता ही दिया, बट आप लोग ये वाला पूरा गेम देख के जाओ, ठीक है। और कमेंट करके जरूर से बताना आप लोग को ये तीनों स्लॉट कैसे लगा। फिलहाल इस चिलगूजी को मैं मारता हूँ, रुको वॉल लग जा भाई, ये रहा चिरकुट कहीं की, मर जा यार, अभी मर जा यार, मैं वीडियो बना रहा हूँ, नहीं मरेगी तो खराब लगेगा ना यार। देख मेरा वीडियो खराब मत कर यार, मर जा। रुको गाइस ये लड़की ऐसे नहीं मानेगी, मैं इसका वाट लगाता हूँ। ये रहा बंदी और बंदे को किया नॉक, और अभी चलो इसको फिनिश करते हैं। भाई इंजेक्शन मत लगा बहन यार, मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरा वीडियो खराब हो जाएगा। चलो गाइस अभी दो एक ही बंदा बचा है, सिंगल बंदा। चलो जल्दी से मेडिकिट लगाते हैं और उस सिंगल बंदे को भी गाइस अपन लोग मशीन गन से मार के उसका गाड़ी तोड़ के ख़त्म कर देंगे, डोंट वरी. चलो ये रहा आखिरी बंदा, इसको भी इजी पीजी मार देंगे। तो कमेंट करके आप लोग जरूर से बताना आप लोग को ये वाला वीडियो कैसा लगा। बाद बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी सेट कर देना। बाद बाकी एक सेकंड रुको गाइस, मैं पहले इसको मार लेता हूँ, देन मैं आगे बताऊंगा। ये रहा चिलगूजा, मर जा भाई यार, रुको रुको, ये बंदा कुछ ज़्यादा ही साड़पत्ती दिखा रहा था। चलो गाइस अपन लोगों ने इसको मार दिया और इजी पीजी अपन लोगों ने ये वाला भी गेम बूया कर लिया। तो अगर भी आप लोग भी ऐसे खेलोगे तो आप लोग भी हर गेम इजी पीजी बूया कर सकते हो। बाद बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को love you guys, bye bye.
Intense situation था।